डियर फ्रेंड्स तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एमपी बोर्ड का कक्षा बारहवीं वालों के लिए अर्धवार्षिक परीक्षा ट्वेंटी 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 वन का पेपर है। ये हिंदी का है, जो कि एना कि आपको कल दो दो दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को होने वाला है। इसमें एना कि मैंने एक महत्व महत्वपूर्ण प्रश्न पत्र बनाया है। आप लोग वीडियो को बिना रुके पूरा अंत तक ज़रूर देखें और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, क्योंकि सब्सक्राइब करने का पैसा नहीं लगता। और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लें वहाँ जाके, क्योंकि वहाँ आपको सभी एना की महत्वपूर्ण जो भी एना की वो हैं, वो दिए जाएँगे आपको महत्वपूर्ण पूरे पीडीएफ, ठीक है ना। पीडीएफ के लिए आप ज्वाइन करें टेलीग्राम, वहाँ वहीं पे इसकी भी पीडीएफ मैं दे दूँगा, ठीक है। तो चलिए शुरू तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें पहला प्रश्न है, प्रयोगवाद की विशेषताएं लिखिए। मैं आपको जो भी जितने भी क्वेश्चन प्रोवाइड करा रहा हूँ वेरी वेरी मोस्ट है। मान लो कि ये पेपर में आए हुए हैं, ठीक है ना। मैं आप लोगों को पेपर नहीं प्रोवाइड करा सकता क्योंकि मेरे ऊपर एफआईआर भी हो सकता है, इसीलिए इसीलिए ये पेपर आपके लिए बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट है। अगर इन्हें नहीं पढ़े तो पछताओगे आने के बाद परीक्षा। प्रयोगवाद की विशेषताएं आपको लिखना है। इसमें घोर अहम निष्ठ व्यक्तिवाद, इसके अंतर आपको लिखना पड़ेगा थोड़ा बहुत, तभी आपको कॉपी चेकर आपको नंबर देगा। फिर दूसरा है ये नग्न यथार्थवाद, तीसरा है अतिबौद्धता। आप जल्दी जल्दी इस पीडीएफ का जो है तो स्क्रीनशॉट लेते जाओ भाई, क्योंकि मैं आप लोगों को ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करना चाहता हूँ। अगला है भारतेंदु युग की विशेषताएँ। ये आपकी भारतेंदु युग की विशेषताएँ हैं। ये आप सभी, ये जो मैं पेपर बता रहा हूँ ये सभी तीन तीन नंबर के आए हुए हैं, तीन तीन नंबर के, इसीलिए आप वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, वो भी बिना रुके हुए। अगला देखते हैं। अगला है भक्तिन के चरित्र की विशेषताएं। भक्तिन के चरित्र की विशेषताएं ये आपको निम्नलिखित है। साधारण व्यक्तित्व, दूसरा है कर्मठ, तीसरी है सच्ची सेविका। ये आपका आया है तीन नंबर में, इसीलिए इसे पढ़ के जाएं। अगला है लुट्टन पहलवान ने ढोल को अपना गुरु क्यों कहा है? ये आपको बताना है, लुट्टन पहलवान ने गुरु को अपना ढोल क्यों कहा है। अगला है संस्मरण और रेखा चित्र में अंतर, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट, जो कि चार नंबर का आएगा, आपके परीक्षा में आया है। चलिए अगला देखते हैं। संस्मरण और रेखा चित्र निकट होते हुए भी दोनों अलग अलग गद्य रूप है। रेखा चित्र में किसी व्यक्ति, वस्तु या घटना का कलात्मक प्रस्तुतिकरण किया जाता है, जबकि संस्मरण में किसी महान व्यक्ति के प्रत्यक्ष संसर्ग की यथार्थ के सहारे अंकित किया जाता है। अगला है उपन्यास और कहानी में अंतर, ये भी वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट है।
अगर आपने अभी तक हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लो। देखते हैं कहानी और उपन्यास में अंतर। ये है उपन्यास का बड़ा आकार होता है और कहानी का छोटा आकार होता है। जैसे कि उपन्यास में आ जाता है, उपन्यास का उदाहरण है गबन, गोदान, जो कि मुंशी प्रेमचंद ने लिखे हैं। और कहानी में आ जाता है आपका ईदगाह, प्रेमचंद ने ही लिखा है ईदगाह। ये एक एक उदाहरण लिख देंगे, आपको एक नंबर और दे देगा वो। और अगला देखते हैं, रस की परिभाषा लिखते हुए रस के अंग लिखिए। ये भी बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है। रस के अंग तो आप लोगों को पता ही होगा, चार होते हैं, स्थायी भाव, विभाव, संचारी भाव तथा अनुभाव। काव्य में रस का अर्थ है आनंद, आनंद की प्राप्ति। कविता, कहानी, उपन्यास, नाटक आदि पढ़ने, सुनने, देखने से ये तो आपको प्रैक्टिकली याद ही होगा रस, क्योंकि हम छठवीं से पढ़ रहे हैं। देखते हैं इसके अंग। रस के अंग है ये चार, स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव। अगला है शांत रस की परिभाषा लिखते हुए उदाहरण लिखिए। इसका स्थायी भाव निर्वेद है। स्थायी भाव तो आपको दस है, दसों पता ही होगा। जहाँ सांसारिक वस्तुओं से भी विरक्ति का वर्णन हो, शांत रस होता है। अब यहाँ पे आपको उत्तर लिख देना है। सुत मत मूढ़ सिखावन मेरो, हरिपद विमुख लक्ष्यो ना काहू, सुख सट यह समुद्र सबेरो। ये आपका उदाहरण है, लिख देंगे आप, दोनों को लिख देंगे, आपको दो नंबर पक्का। सोरठा छंद की परिभाषा लिखते हुए, सोरठा छंद, इसमें ये एक अर्ध सममात्रिक छंद है, इसमें उल्टा होता है, दोहे का उल्टा होता है। दोहा में तेरह ग्यारह होता है और इसमें ग्यारह तेरह होता है, है ना। दोहा का एकदम उल्टा, भाई भाई है पर उल्टा है, उल्टा उल्टा भाई है। ये रहीमन धागा प्रेम का, ये तो भाई आप लोगों को बहुत ही प्रैक्टिकली याद होगा, बहुत ही सरल है। रहीमन धागा प्रेम का, मत तोड़े चटका, टूटे से फिर ना जुड़े, जड़े गांठ लग पड़ जाए, क्योंकि आप इसे बहुत ही छोटे से याद कर रहे होंगे, क्योंकि छठवीं से ही। अगला है जो सुमिरत सीधी होय, उसी का है, सोरठा छंद का ये उदाहरण है। जो सुमिरत सीधी होय, गणनायक कबीरन पद, करौ अनुग्रह सोई, बुद्धि रस शुभ गुण साधन। भ्रांतिमान अलंकार, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आपको तीन नंबर में आएगा दोस्तों, तीन नंबर में पेपर में आया भी है शब्द। जहाँ प्रस्तुत वस्तु को देखकर किसी विशेष समानता के कारण किसी दूसरी वस्तु का भ्रम हो जाए, वहाँ भ्रांतिमान अलंकार होता है। बहुत ही सरल है ये आपका भ्रांतिमान और संदेह, विरोधाभास, तीनों को आप लोग पढ़ लीजिएगा क्योंकि तीनों भी आ सकते हैं। हाँ, और एक और अलंकार के भेद बहुत ही आता है, क्योंकि कल ग्यारहवीं में देखने को मिला है अलंकार के भेद, जो कि बहुत से छात्र नहीं जानते थे कि अलंकार के भेद होते कितने। मोस्टली अलंकार के तीन भेद होते हैं। पहला है शब्दालंकार, दूसरा है अर्थालंकार और तीसरा है उभया अलंकार, अर्थ धन, इसमें सभी में अलंकार जोड़ दोगे, शब्द अलंकार, अर्थ अलंकार, और तीसरा है उभया अलंकार। ये तीनों है, ये भी आपके आ सकता है, क्योंकि आ, अगर पूछ ले तो फिर आपसे नहीं बनेगा, क्योंकि आप तो भाई पढ़े हो अनुप्रास अलंकार, ज़्यादा रूपक अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार, श्लेष अलंकार, ज़्यादा आप लोग अलंकार नहीं पढ़े हो, इसलिए पढ़ के जाना। वाद विवाद में प्रतियोगी में प्रथम आने पर, ये लड़ाई दंगे में आपको प्रथम आने पर आपको बहन को एक बधाई पत्र लिखना है। ये बधाई पत्र हमने लिखा है। यहाँ आपको नाम चेंज कर देना है, जो कभी-कभी पेपर में आपको नाम देता है और पता भी दे देता है, इसलिए नाम पता चेंज होता रहता है। और यहाँ का भी आपको नाम पता चेंज हो सकता है, इसलिए घबराना नहीं है, कोई भी पेपर आ सकता है। अभी एक नगर निगम सफाई को, ये देखिए, ये कल ग्यारहवीं के पेपर में डिट्टो आया था, बारहवीं के पेपर में भी आने की ज़्यादा संभावना है, क्योंकि इस समय ज़्यादातर मलेरिया बढ़ रही है ना, मलेरिया और कोरोना दोनों ही साथ साथ में है अपनी चरम सीमा पर। ये देखिए लिखा है सेवा में, सेवा में दोस्तों अब ये पुराना हो गया है, आप चाहो तो यहाँ पे प्रति भी लिख सकते हो, चलेगा दौड़ेगा, क्योंकि इस बार प्रति ही ज़्यादा। और यहाँ पे यहाँ पे मान्यवर भी लिख सकते हो या फिर महोदय, मान्यवर भी लिख सकते हो या फिर महोदय लिख सकते हो, आप दो में से कोई भी लिख सकते हो। यहाँ पे सेवा में लिख सकते हो या फिर प्रति, दोनों लिख सकते हो आप, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ये भवदीय श्यामकांत पण खेड़ापति कॉलोनी ग्वालियर, इसके लिए हम आपके सदा आभारी रहेंगे। ये शीतलवाणी में आग, आग का है, स्पष्ट करना है। अगला है मुझसे मिलने को कौन विकल, ये देखिए ये आ गया है आपका संदर्भ प्रसंग व्याख्या। जल्दी जल्दी आप इसकी स्क्रीनशॉट लेते जाइए, मैं आप लोगों को ये भी है, ये गद्यांश है और पद्यांश था ऊपर वाला, ये उसी का है। ये है सिंधु सभ्यता साधन संपन्न थी, उसमें भव्यता का आडंबर नहीं था, कैसे, ये आप लोग को बताना है। कविता लेखन के पांच प्रमुख गठन है, ये भी आप लोगों को बताना है। महादेवी वर्मा, ये आप लोगों को जरूर आ सकता है, महादेवी वर्मा की रचनाएं वचनाएं लिखने के लिए। अगला है फणीश्वर नाथ रेणु, ये भी आ सकता है आपको, इसलिए आप इसका जल्दी जल्दी वो लेते चलिए स्क्रीनशॉट। ये समकालीन समाज, अब ये है लोकोक्ति और मुहावरे में अंतर, वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट है ये आपका। अगला देख लेते हैं। अगला है वृक्ष में परोपकार का संदेश कैसे देते हैं, आपको लिखना है। ये अपठित गद्यांश है, हो गया, ठीक है। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें। और वीडियो इसका पीडीएफ दोस्तों, इसका पीडीएफ आप डाउनलोड करना चाहते हो तो हमारे एना की Telegram channel read to change, वहाँ जाके सर्च करके जुड़ जाइए, ठीक है। धन्यवाद।